चलिए जानते हैं आज शाम की हिमाचल प्रदेश के सभी जिलों की सिलेक्टेड काम की बड़ी खबरों को। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। निजी बसों की हड़ताल, स्कूल कॉलेज के स्टूडेंट और सरकारी कर्मचारियों हुए परेशान। जय हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में मंगलवार को निजी बस संचालकों ने हड़ताल कर दी। एक दिन की हड़ताल के ऐलान के बाद मंगलवार शहर में निजी बसें नहीं चली और स्कूल, कॉलेज और दफ्तर जाने वाले लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ा। यहां तक कि लोगों को पैदल अपने गंतव्य की ओर जाना पड़ा। दरअसल प्रदेश सरकार और परिवहन विभाग की ओर से मांगे न मानने पर निजी बस चालक परिचालक यूनियन ने यह हड़ताल की है। आपको बता दें कि शिमला में एचआरटीसी बसों की संख्या सीमित है और काफ़ी संख्या में निजी बसें चलती है। ऐसे में भारी भीड़ को परेशानी हुई। शिमला के कोटखाई में आग, आधी रात को पंद्रह कमरों का साठ साल पुराना स्कूल हुआ खाक। जय हिमाचल प्रदेश के शिमला जिले में अग्निकांड का मामला सामने आया है। यहां पर शिमला की कोटखाई तहसील के कलबोग में आग लगने से एक सरकारी स्कूल का भवन पूरी तरह जलकर राख हो गया है। आपको बता दें कि सोमवार देर रात की यह घटना है। 1960 में यह स्कूल बना हुआ था। स्कूल की एक बिल्डिंग पूरी तरह से खाक हो गई है और लाखों की संपत्ति पल भर में खाक हो गई है। मंडी के शहरी चांदनी पर बढ़ती महंगाई के खिलाफ प्रदर्शन, राष्ट्रपति को स्पीड पोस्ट से भेजा ज्ञापन। जहां अखिल भारतीय जनवादी महिला समिति ने बढ़ती महंगाई के खिलाफ शहरी चांदनी पर केंद्र और प्रदेश सरकार के खिलाफ धरना प्रदर्शन किया और स्पीड पोस्ट के माध्यम से राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को ज्ञापन भेजा। इस दौरान अखिल भारतीय जनवादी महिला समिति की जिला अध्यक्ष डॉक्टर बीना वैद्य ने कहा कि केंद्र सरकार की जन विरोधी नीतियों के चलते बढ़ती महंगाई आज देश और प्रदेश में एक गंभीर समस्या बन गई है। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि अखिल भारतीय जनवादी महिला समिति द्वारा देश में बढ़ती महंगाई के खिलाफ देशव्यापी हस्ताक्षर अभियान चलाया था, जिसके समापन पर आज अखिल भारतीय जनवादी महिला समिति द्वारा पोस्ट ऑफिस के माध्यम से महामहिम राष्ट्रपति की ज्ञापन भेजा है। उन्होंने कहा है कि अखिल भारतीय जनवादी महिला समिति राष्ट्रपति से मांग करती है कि सार्वजनिक राशन वितरण प्रणाली को सार्वभौमिक करके सुदृढ़ बनाया जाए और खाद्य सुरक्षा के लिए बजट आवंटन में वृद्धि की जाए। हिमाचल में सरप्लस बिजली उत्पादन, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान में नहीं रहेगी पानी की कमी। जय हिमाचल के साथ साथ उत्तर भारत के तीन राज्यों पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ के लिए अच्छी खबर है। इन राज्यों को पानी सप्लाई करने वाले हिमाचल के दो सबसे बड़े डैम भाखड़ा और पौंग लबालब होने की तरफ है। हिमाचल के साथ साथ पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और चंडीगढ़ की लाइफलाइन कहे जाने वाली यह दोनों डैम भरने से लोगों को साल भर पीने और खेती के लिए पानी की कमी नहीं रहेगी। यही नहीं, इस बार मानसून सीजन में हो रही अच्छी बरसात से हिमाचल के 80 परसेंट से ज़्यादा दूसरे डैम भी लगभग भर चुके हैं। पांवटा में वकीलों की हड़ताल जारी, एडीजे की अस्थायी कोर्ट खोलने की कर रहे मांग, 8 अगस्त से चल रहा धरना। जय हिमाचल के पांवटा साहिब में सिरमौर बार एसोसिएशन से जुड़े वकील 8 अगस्त से हड़ताल पर बैठे हैं। एसोसिएशन के अध्यक्ष राजेंद्र शर्मा ने कहा है कि जब तक पांवटा साहिब में अतिरिक्त जिला एवं सत्र न्यायालय एडीजे की अस्थायी अदालत खोलने की मांग पूरी नहीं होती, तब तक उनकी हड़ताल जारी रहेगी।
सरकार के खिलाफ करुणामूलक कर्मचारी महासंघ में रोष, जल शक्ति विभाग में चार सौ छिहत्तर नौकरी का मामला अधर में लटका, सीएम से मुलाकात। जय हिमाचल में राज्य सरकार जल शक्ति विभाग में चार सौ छिहत्तर करुणामूलक मामले पर अभी तक कोई फैसला नहीं ले पाई है। इससे हिमाचल प्रदेश जल शक्ति विभाग में और राजपत्रित कर्मचारी महासंघ में भारी रोष है। संघ ने सरकार से जल्द जल शक्ति विभाग में करुणामूलक नौकरी के लिए आवेदनकर्ताओं को नौकरी देने की मांग की है। अलका लांबा बोली, सत्रह से तेईस अगस्त तक सभी विधानसभा क्षेत्रों में प्रदर्शन करेगी कांग्रेस। जय हिमाचल के सभी विधानसभा क्षेत्रों में सत्रह से तेईस अगस्त तक महंगाई पर चौपाल चलेगा। अखिल भारतीय कांग्रेस की प्रवक्ता अलका लांबा ने मंगलवार शिमला में आयोजित पत्रकार वार्ता में कहा कि देश की जनता पर मोदी सरकार ने महंगाई और बेरोजगारी का बम फेंका है। कांग्रेस महंगाई के बम को डिफ्यूज करेगी। शिमला में आज 104 निजी बसें बंद, सरकारी नौकरी में चाहिए कोटा। जी सरकारी नौकरी में 50 फीसदी कोटे सहित अन्य मांगों को लेकर राजधानी शिमला में आज 104 निजी बसों के पहिए थमे हुए हैं। इसके चलते स्कूली बच्चे, कर्मचारियों सहित आम लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। Shimla private bus driver conductor union का कहना है कि जब से महिलाओं को किराए में छूट दी गई है, तब से उन्हें नुकसान उठाना पड़ रहा है। हिमाचल के राज्यपाल ने हाईकोर्ट के दो जजों को दिलाई शपथ। जय हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर ने मंगलवार को यहां उच्च न्यायालय के नवनियुक्त न्यायाधीशों सुनील कुकरेजा और वीरेंद्र सिंह को पद को शपथ दिलाई। इस अवसर पर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर और हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश अमजद अहतेशम सैयद भी उपस्थित थे। विधानसभा चुनाव का बहिष्कार करेंगे फोरलेन प्रभावित। जी पठानकोट चक्की मंडी फोरलेन निर्माण के पांचवें व आखिरी चरण में मंडी से नारला तक बनने वाले टू लेन की जद में आ रहे प्रभावित जमीन की कीमत का उचित मूल्यांकन न किए जाने पर फोरलेन समन्वय समिति ने प्रदेश सरकार और राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के विरुद्ध सड़क पर उतरने का मन बनाया है। आपको बता दें कि समिति ने विधानसभा चुनाव का बहिष्कार करने के साथ सभी राजनीतिक दलों के घेराव भी की चेतावनी दी है। रविवार को फोरलेन समन्वय समिति सदर इकाई के अध्यक्ष वीरेंद्र कुमार की अध्यक्षता में हुई बैठक में प्रभावितों ने अपने इरादे जाहिर कर दिए हैं। फोटोयुक्त मतदाता सूचियों का 11 सितंबर तक करें निरीक्षण। जब भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार फोटोयुक्त मतदाता सूचियों का आहर्ता तिथि 1 अक्टूबर 2022 के आधार पर विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण किया जा रहा है। ऊना जिला के प्रत्येक मतदान केंद्र के अलावा संबंधित निर्वाचन रजिस्ट्रीकरण अधिकारी, सहायक रजिस्ट्रीकरण अधिकारी के कार्यालय में 16 अगस्त को फोटोयुक्त मतदाता सूचियों के प्रारूप का प्रकाशन कर दिया गया है। जिला निर्वाचन अधिकारी एवं उपायुक्त राघव शर्मा ने बताया कि प्रारूप मतदाता सूचियों इन कार्यालय में 11 सितंबर तक लोगों के निःशुल्क निरीक्षण के लिए उपलब्ध रहेगी। मणिमहेश यात्रा के दौरान श्रद्धालु की मौत, गुरदासपुर के व्यक्ति को गौरीकुंड के पास उठा सीने में दर्द। जय हिमाचल के चंबा में चल रही मणिमहेश यात्रा के दौरान एक श्रद्धालु की मौत हो गई है। मृतक की पहचान गुरुदास के पंजाब निवासी अश्विनी कुमार के रूप में हुई है। जानकारी के अनुसार अश्विनी कुमार अपने बेटे शुभम के साथ मणिमहेश यात्रा के लिए आया हुआ था। गौरीकुंड पहुंचने के बाद अचानक उसके सीने में दर्द शुरू हो गया। उसके बेटे ने इसकी जानकारी भरमौर के आपदा प्रबंधन को दी।
भूस्खलन से हिमाचल में 100 से अधिक सड़कें बाधित, तीन दिन भारी बारिश का अलर्ट। जय हिमाचल में तीन दिन भारी बारिश का अलर्ट है। वहीं प्रदेश में भारी बारिश के चलते जगह जगह भूस्खलन होने से 100 से अधिक सड़कें भी बाधित है। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला ने प्रदेश में 16, 19, 20 अगस्त के लिए भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। प्रदेश में 22 अगस्त तक भारी बारिश का सिलसिला जारी रहने की संभावना है। वहीं राज्य आपदा संचालन केंद्र शिमला की रिपोर्ट के अनुसार मंगलवार सुबह तक प्रदेश में एक एनएच समेत 128 सड़कें यातायात के लिए बाधित थी। शिमला शहर में थमे निजी बसों के पहिए, यात्री परेशान, विद्यार्थी कर्मचारी पैदल पहुंचे। जय हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में लोकल रूटों पर निजी बसों के पहिए आज थम गए हैं। प्रदेश सरकार और परिवहन विभाग की ओर से मांगे न मानने पर निजी बस चालक परिचालक यूनियन एक दिवसीय हड़ताल पर हैं। ऐसे में सुबह से यात्रियों को परेशानी झेलनी पड़ रही है। विशेषकर कर्मचारियों, विद्यार्थियों को भारी दिक्कतें झेलनी पड़ रही है। लोग पैदल ही अपने गंतव्य तक पहुंचे। शहर के बस स्टैंड में बसों के लिए यात्रियों को भीड़ लगी रही। शिमला में एचआरटीसी बसों की संख्या सीमित है, इसके चलते इनमें भी भारी भीड़ रही। दोस्तों, हिमाचल के शानदार और टॉप खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।